हिजबुल्ला के मुख्या को मार कर अब इस्राइली सेना लेबनान में घुश चुकी है। रखते ही इरान समर्थित प्रतिरोध की धूरी जिसे एकसेस ओफ रेजिस्टेंस के नाम से भी जाना जाता है पूरी तरह से तिल मिला गई है। प्रिपर ड्रोन को साधा प्रांत के उपर मार गिराया। आपको यहां यह भी बता दे कि अमेरिका का ग्यारवा ड्रोन है जिसे हूती लड़ाकों ने मार गिराया है। और अब हूती ने यह दावा किया है कि यमन की एरो स्पेस यूनिट ने गाजा पट्टी में तैल अविव शासंद के चल रहे अत्याचारों और पूरे लेबनान में उसके हमलों के प्रतिशोद में इसराइल के कबजे वाले इलाकों में रननितिक शेत्र के खिलाफ दो सामी केस ड्रोन का उपियोग करके तटिये शहर टेल अविव के पास एक महतवपून लक्ष पर हमला किया इसके साथ ही उन्होंने चार घरेलू स्तर पर विक्सेद समद फोर लडाकू ड्रोन के साथ कबजे वाले इलाके के सबसे दक्षनी हिस्से में इलट बंदरगा पर मि अपियेडियर जनरल याया सारी ने बयान जारी कर कहा कि किये गए दोनों आपरेशन्स सफल रहे हैं है किये नमाने आपरेशन्स Wesdy, सिलाष लाद के लिक्षन के समद लुतितरो अपियर दिया अम्ने ह्जद एलावरा बंदरएकियर लुपैयर लड्रोन के सबस्यर के लिक्र किये उन इता इसमाती हैं आपको बता दे कि हूती ने नितनियाहू को मारने की कोशिश की थी दरसल हूती ने इसराइल के बैंगुरोन एरपोर्ट पर फिलिस्तीन टू बेलेस्टिक मिसाइल दागी थी और ये मिसाइल ऐसे वक्त पर फायर की गई थी जब नितनियाहू अमेरिका से यूएन को संबोधित करके वापस लोटे थे वहीं इस हमले को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायसारी ने कहा था कि हूती के लड़ाकों ने बैलेस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन टू से ये हमला किया था इस हमले से एक दिन पहले 28 सितंबर को हूती ने तैल अविव पर इसी मिसाइल और एशकेलोन में एक प्रमुक्सेन ने टार्गेट पर याफाड ड्रोन से हमला किया था आपको बताने की हूती को जंग लड़ने का एक अच्छा खास आनुभाव है क्योंकि हूतीयों ने सौधी अरब और अन्ने राज्यों द्वारा समर्थित सरकार के खिलाफ यमन में एक लंबा युध लड़ा है और वो उसमें सफल भी हुए है इस प्रकार उनके पास उन्नत हत्यार वाले देशों के खिलाफ लड़ने का एक अच्छा खास आनुभाव है पिछले एक साल के दोरान हूती ने बिना किसी खौफ के लाल सागर में ता बड़तोड हमले किये उसने वानेजिक जहाजों और अमेरिकी नौसेना के साथ साथ य और देखा जाए तो हूती की ताकत में लगातार बड़ हुत्री ही हो रही है जिसकी वज़ा से इस बात में कोई दोराय नहीं कि इसराइल के लिए हूतियों पे पार पापाना इतना आसान नहीं होगा झाल